पिछले कुछ महीनों में nagpur जिले में कोरोना की घटनाओं में वृद्धि हुई थी। कोरोना ने पत्रकारों की जान भी ली। वाडी के एक कोरोना योद्धा और INBCN NEWS और nagpur मेट्रो समाचार के रिपोर्टर सुनील शेट्टी की कोरोना से संक्रमित होने से मृत्यु हो गई।
सुनील शेट्टी सितंबर के पहले सप्ताह से बीमार थे। अचानक बुखार और खांसी के कारण उनकी हालत बिगड़ गई। पत्रकार सुनील शेट्टी की nagpur के किसी भी अस्पताल में बेड की अनुपलब्धता के कारण मृत्यु हो गई। पत्रकार सुनील शेट्टी को शहर के हर अस्पताल में प्रवेश के लिए ले जाया गया। हालांकि अस्पताल के बाहर उनकी मृत्यु हो गई, क्योंकि किसी भी अस्पताल में बेड की व्यवस्था नहीं मिली थी। उनका परिवार काफी तनाव में है और सहकारियों ने मुख्यमंत्री सरकार से आर्थिक मदद की मांग की थी, लेकिन अभी तक कोई मदद नहीं मिली। उनके परिवार को 50 लाख की मदद की मांग की है। पत्रकार सुनील शेट्टी बहुत ही दयालु और स्नेही व्यक्ति थे। वह पत्रकारिता और मानवता के राजा थे। लॉकडाउन के दौरान उन्होंने कोरोना योद्धा के रूप में काम किया। वह एक ऐसा व्यक्ति था जिसने गरीबों और जरूरतमंदों की मदद की और सभी की मदद करने के लिए वे तत्पर थे। उनके पास वाडी शहर में सामाजिक, राजनीतिक और पत्रकार संगठनों में आदर्शों की खेती करने की छवि थी। उनके निधन के बाद वाडी शहर के कोनों में नरमी और सदमे का माहौल था। उनके परिवार को गहरा दुख हुआ है और उन्हें अभी तक सरकार से कोई आर्थिक मदद नहीं मिली है। सरकार पत्रकार सुनील शेट्टी की मौत की तत्काल दखल ले और उनके परिवार को 50 लाख रुपए की आर्थिक सहायता देने की मांग राजकीय, सामाजिक व वाडी के सहकारी मित्र पत्रकार संगठनों ने की। INBCN NEWS के लिए वाडी से सौरभ पाटिल की रिपोर्ट।